आज हम शकरकंदियों को उबालेंगे कुकर में, वो भी बिना पानी के। ये तरीका आसान होने के साथ साथ बहुत ही अच्छा है। अक्सर हम शकरकंदियों को या तो पानी डालकर उबालते हैं, जिससे वो ओवर कुक हो जाती हैं, या उनकी मिठास चली जाती है। और हम कई बार शकरकंदियों को सेक भी लेते हैं तो वो जल जाती हैं, जिससे उनका गूदा वेस्ट होता है। Hello everyone, welcome back to my channel. तो उबालते हैं शकरकंदियों को। शकरकंदी उबालने के लिए सबसे पहले हमें कुकर लेंगे, कुकर में डालेंगे एक चम्मच घी। हमें घी ही लेना है, जिससे शकरकंदियों का टेस्ट बढ़ जाएगा, खाने में बेहद ही टेस्टी लगेंगे। घी से ग्रीस कर लेंगे कुकर को इस तरीके से अच्छे से। अब हम कुकर को साइड में रख देंगे। फिर एक बॉल में पानी लेंगे और एक किचन टॉवल लेंगे। थोड़ा बड़ी साइज़ का होना चाहिए किचन टॉवल, या मोटा होना चाहिए। तो इस तरीके से गीला कर लेंगे इसको। फिर हम इसको निचोड़ लेंगे, पानी नहीं रहना चाहिए टॉवल में। अब टॉवल को साइड में रख देंगे। फिर से कुकर को लेंगे और कुकर में हम शकरकंदियों को रखेंगे। ये शकरकंदियाँ मैंने अच्छे से धो ली हैं। हमें पहले अच्छे से धो लेनी है और पोंछ लेनी है, उसके बाद ही इसमें रखनी है। तो ये मैंने चार शकरकंदियाँ ली हैं, इनको मैंने इस तरीके से सेट कर दिया है इसमें अंदर। अब हम जो हमने टॉवल गीला किया है किचन टॉवल, उसको इस तरीके से रख देंगे इस पर। अच्छे से हमें ढक देना है। देखिए इस तरीके से अच्छे से ढकने के बाद हम कुकर के ढक्कन को बंद कर देंगे और इसको गैस पर रखेंगे, गैस को ऑन करके, और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और हल्की सी इसमें सीटी बनने देंगे और उसके बाद गैस का फ्लेम लो कर देंगे। तो देखिए मैंने गैस का फ्लेम लो कर दिया है। अब हम इसको 20 मिनट के लिए इसी तरीके से पकने देंगे। 20 मिनट हो चुके हैं। अब इसकी सीटी को अपने आप हम निकलने देंगे गैस बंद करके, और उसके बाद हम इसको इसके ढक्कन को खोलेंगे। तो देखिए इसकी सीटी निकल चुकी है। अब हम ढक्कन को इस तरीके से खोल लेंगे। अब हम बड़ी सावधानी से ये किचन टॉवल को इस पर से हटाएंगे क्योंकि ये गर्म होता है। फिर हम शकरकंदियों को निकालेंगे किसी भी प्लेट में। ये सबसे बेस्ट तरीका है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए ये मैंने शकरकंदियों को निकाल लिया है। अब मैं बता देती हूँ एक उठाकर। तो देखिए अच्छे से सिक चुकी हैं। आगे मैं तोड़कर भी बताऊंगी। तो देखिए अब हम इनको चेक कर लेते हैं। देखिए कितनी आसानी से टूटी है और अंदर से अच्छे से सिक चुकी है। तो फ्रेंड्स ये तरीका ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मैंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो देखिए इस तरीके से हम इनको छील लेंगे। अभी गर्म है इसलिए धीरे धीरे छिलाना आएंगी। तो इस तरीके से हम सभी शकरकंदियों को छील लेंगे। तो ये मैंने शकरकंदी को छील लिया है। देखिए इसी तरीके से हमें सभी शकरकंदियों को छील लेना है। एकदम अच्छे से ये सिकी है, उबली है। तो फ्रेंड्स इस तरीके को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।